Hi Everyone, आप सभी का एक नीव वीडियो में स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा अगर आपके मुबाइल का टच इसक्रीन सही से काम नहीं करता या फिर काल करते वक्त आपके मुबाइल का टच बिलकुली काम करना बंद कर देता है तो गाइज मैं आज आपको एक ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आप अपने मुबाइल की टच स्क्रीन को बड़ी आसानी से रिपेर कर सकते हैं तो आईए जानते हैं इस ट्रिक को कैसे अपलाई करें जिसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाना होगा प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको क्या टाइप करना होगा दोस्तो आपको टाइप करना होगा टाच स्क्रीन जैसे ही टाइप करेंगे आपके सामने काफी सारे अप्लिकेशन देखने को मिल जाएंगे दोस्तो जो first number पे उस पे आपको click करना है जैसे ही click करेंगे आपकी सामने कुछ इस तरह का interface दिखाई देगा दोस्तो इसकी rating 4.6 से 5 million लोगों ने इसे download कर रखा तो guys मैंने इसे आपको already download कर रखा तो आपको भी download कर लेना है दोस्तो जैसे ही download हो जाता then उसके बाद आपको open पे click करना होगा जैसे ही open पे click करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का interface दिखाई देगा उसके बाद आपको start पे click करना होगा उसके बाद आपको एक बार tape करना होगा थोड़ी देर आपको wait करना होगा उसके बाद आपको two step पे जाना होगा और आपको अपने मूबाईल को बंद कर देना धियान रहे आपको 2-3 मिट बाद ही फिर से आप अपने मूबाईल को दुबारा ओपन करना है तो ये problem आपकी soul हो जाएगी अगर आपके मूबाईल की touch screen टूटी होई है तो ये problem बढ़ भी सकती है तो दोस्तो इसी तरह से आप अपने मुबाईल की टच स्क्रीन को बड़ी आसानी से रिपेर कर सकते हैं उसके लिए आपको अपने मुबाईल को रिपेर कराने की भी जरूरत नहीं तो गाइज आज के लिए इतना हैं मिलते हैं एक निव वीडियो में